आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल इसमें दिया हुआ है कि एक ठोस शंकु की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर तथा वृत्ताकार आधार का क्षेत्रफल चौंसठ सेंटीमीटर है। इसके आधार के समानांतर एक समतल के द्वारा इसके शीर्ष से 9 मीटर की दूरी पर से काटकर नया शंकु बनाया जाता है, तो इस शंकु के आधार का क्षेत्रफल क्या होगा? तो हमें ये एक शंकु दिया हुआ था पहले से और इसका जो लंबाई है कितना दिया बारह सेंटीमीटर। इसका आधार का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है? चौंसठ पाई सेंटीमीटर का वर्ग दिया तो इस समतल से के समानांतर यहाँ से एक शंकु काटा गया जिसका इसके शीर्ष से 9 मीटर की ऊंचाई दूरी पे है। मतलब इस शंकु का ऊंचाई कितना है? 9 मीटर। तो इसके आधार का क्या बोल रहा है? हमें क्षेत्रफल निकालने बोल रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस जो इसका आयतन होगा, तो हम क्या करेंगे, हमें जो है नीचे इसके आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ था, आधार का क्षेत्रफल क्या आएगा, वो एक वृत्त है, तो ये हो जाएगा पाई आर का वर्ग बराबर कितना दिया हुआ है, चौंसठ पाई दिया हुआ है। तो ये पाई से पाई कट जाएगा, तो आर का वर्ग बराबर कितना आ गया, चौंसठ आ गया। इससे आर कितना आ जाएगा, आठ सेंटीमीटर आ जाएगा। तो आर टू का मान आ गया, इसको आर टू मान लेते हैं, तो आर टू को माना गया चौथा सेंटीमीटर। इसको समीकरण एक ले लेते हैं। अब हम क्या देख रहे हैं, हम त्रिभुज ए बी सी और डी ई एक त्रिभुज बना लेते हैं, ए बी सी और ए डी ई। त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए डी ई में त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए डी ई में हम क्या देखते हैं कि कोण ए जो है दोनों में समान है और कोण डी जो है यहाँ पे नब्बे डिग्री है और यहाँ पे कोण बी नब्बे डिग्री है। कोण डी, कोण ए डी ई बराबर कोण ए बी ई बराबर नब्बे डिग्री है और कोण ए तो दोनों में समान है ही, कोण ए बराबर कोण ए। और तथा क्या बोल रहे हैं, ये जो डी ई जो है, डी पैरेलल समानांतर है बी सी के, इससे क्या होगा, कोण ए ई डी जो है बराबर हो जाएगा कोण ए सी बी के। तो हम क्या देख रहे हैं कि इस ए, दोनों त्रिभुज में तीनों कोण बराबर है, इसलिए ये जो त्रिभुज ए बी सी है वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए डी ई के। इससे क्या हो जाएगा, इसका जो तीनों भुजाएँ जो हैं वो समानुपाती हो जाएँगी। मतलब क्या हो जाएगा, ए बी बटा ए डी हो जाएगा बराबर हो जाएगा बी सी बटा डी बराबर हो जाएगा ए सी बटा ए ई।
तो अब हम देख रहे हैं ए बी बटा ए डी बराबर ए बी बटा ए डी बराबर हो जाएगा बी सी बटा डी के। यहाँ से मेरा ए बी का मान हमारे पास क्या है? ए बी का मान है हमारे पास ये पूरा बारह सेंटीमीटर, ए बी बराबर बारह और ए डी बराबर कितना है? ए डी बराबर है कितना? नौ सेंटीमीटर। नौ बराबर बी सी बराबर कितना दिया हुआ? बी सी जो है वो आर टू के बराबर, आर टू का मान कितना है? आठ सेंटीमीटर। तो हो जाएगा बटा में आठ आठ सेंटीमीटर बटा डी। डी क्या है? डी आर वन का मान है। तो डी बराबर हो जाएगा आर वन, इसको हम काट देंगे तीन तीन नौ, तीन चौके बारह, चार दूनी आठ। इससे आर वन का मान क्या आ जाएगा? आर वन बराबर आ जाएगा दो गुने तीन बराबर आ जाएगा छः सेंटीमीटर। आर वन बराबर क्या आ गया? छः सेंटीमीटर। तो अब हमें क्या बोल रहा है? उसके आधार का क्षेत्रफल निकालने। तो आधार का क्षेत्रफल क्या होगा? वो वृत्त है का क्षेत्रफल बराबर पाई आर वन का वर्ग हो जाएगा बराबर पाई गुने छः का वर्ग, ये क्या आ जाएगा? बराबर छत्तीस पाई सेंटीमीटर का वर्ग हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा उत्तर दोस्तों। आशा करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।